वाहेगुरु जी का खालसा, वाहेगुरु जी की फतेह। दोस्तों, जैसा आप जानते हैं कि पिछले एक लंबे समय के अंदर सिख इतिहास को दर्शाने वाली काफ़ी सारी फिल्में बनी हैं। ऐसे में Diljit Dosanjh एक फिल्म लेकर आ रहे थे घल्लूघारा, लेकिन इस फिल्म के ऊपर पिछले पाँच छः महीने से काफ़ी सारी कंट्रोवर्सी चल रही थी, क्योंकि इसके अंदर सरदार जसवंत सिंह खालड़ा जी का इतिहास दिखाया जाना था। सरदार जसवंत सिंह खालड़ा वो इंसान थे जिन्होंने सन उन्नीस सौ चौरासी से लेकर सन उन्नीस सौ पचानवे तक Punjab के अंदर कैसे हालात थे, किस प्रकार से बेगुनाहों को मारा गया, पुलिस के द्वारा लोगों को जिंदा जला दिया गया और उनकी जो असल रिपोर्ट थी वो कौन थे, कहाँ के रहने वाले थे, वो सारा कुछ पुलिस के द्वारा छिपा दिया गया था। सरदार जसवंत सिंह खालड़ा ने ह्यूमन राइट्स का काम करते हुए Punjab के इन्हीं केसों को खंगाल कर निकाला था और इसी के ऊपर Diljit Dosanjh एक फिल्म बनाकर ला रहे थे। लेकिन दूसरी तरफ मामला ये कि इस फिल्म को censor board ने 21 कट लगा दिए और बोल दिया, एक तो आप इस फिल्म का नाम चेंज कर दो और दूसरी तरफ इसके काफी सारे डायलॉग उन्होंने हटाने के लिए कह दिया था। लेकिन इसी के ऊपर फिल्म निर्माता company RSVP Bombay high court पहुंच गई थी। तो बॉम्बे हाई कोर्ट पहुंच के उन्होंने एक पिटीशन डाली थी जो सेक्शन फाइव सी के अधीन आती थी, लेकिन अभी तक उसके ऊपर जो फैसला है वह पेंडिंग है। लेकिन इस समय इस फिल्म को अब Punjab के अंदर रिलीज ना करते हुए इसको इंटरनेशनल लेवल पर ले जाया जा रहा है। दोस्तों, censor board ने इस फिल्म के ऊपर 21 कट लगाने का जो हुक्म दिया था, इसके बाद जो फैसला था वो अभी कोर्ट के अंदर है। वहीं Diljit Dosanjh और उनकी फिल्म की टीम ने इस फिल्म का नाम चेंज करके घल्लूघारा फिल्म से इसका नाम बदलकर Punjab 95 रख दिया और उन्होंने ये भी कह दिया कि ये फिल्म ना तो Punjab में रिलीज करेंगे ना ऑनलाइन रिलीज करेंगे। सबसे पहले इस फिल्म का जो वो प्रीमियर है इसको टी I F F में लेकर जाएंगे है। वैसे अगर बात करें तो सरदार जस्सा सिंह आहलूवालिया जी के ऊपर भी एक फिल्म आने वाली है, उसके संबंधी मैं आपको एक और नए वीडियो के अंदर जरूर बताऊंगा। तब तक के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके इस वीडियो को लाइक, शेयर और कमेंट जरूर करना। धन्यवाद। मिलेंगे एक और नए वीडियो के साथ। वाहेगुरु जी का खालसा, वाहेगुरु जी की फतेह।